बड़ी खबर आपको बता दें, पॉलिटिकल शो में पंजाब की सियासत से जुड़ी हुई खबर है। पंजाब के राज्यपाल की तरफ से विधानसभा से पारित विधेयकों को मंजूरी न देने पर सुप्रीम कोर्ट ने नाराजगी जताई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, आप आग से खेल रहे हैं, ये लोकतंत्र है, जनप्रतिनिधियों की तरफ से पास बिल को इस तरह अटकाया नहीं जा सकता। आप ये नहीं कह सकते कि विधानसभा का सत्र ही गलत था। केंद्र की तरफ से कोर्ट में मौजूद सॉलिसिटर जनरल ने एक हफ्ते में हल्का भरोसा दिया है। देखिए, भगवंत मान सरकार जो इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में लेकर गई थी इस याचिका के साथ कि वो जो फैसले ले रहे हैं उस पर अड़ंगा वहां के राज्यपाल की तरफ से लगाया जा रहा है, और अब राज्यपाल को ये नसीहत सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सीधे रुख करते हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी निपुण सहगल इस वक्त मौजूद हैं। निपुण, साफ तौर पर ये नसीहत राज्यपाल के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से।
बिल्कुल नसीहत है और न सिर्फ पंजाब के राज्यपाल के लिए है बल्कि कुछ और राज्यों में भी ये समस्या देखने को या भिड़ंत देखने को मिल रही है सरकार के बीच और राज्यपाल के बीच, जैसे केरल, तमिलनाडु, इस तरह के उदाहरण हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर कहा है कि ये आग से खेलने जैसा है, क्योंकि आखिरकार ये लोकतंत्र है और जनप्रतिनिधि अगर कोई कानून पास कर रहे हैं तो उसको तकनीकी आधार पर राज्यपाल इस तरह से अटका नहीं सकते, उनको निर्णय लेना होगा। Solicitor general Tushar Mehta court में मौजूद थे इस दौरान, काफी लंबी सुनवाई चली है। उन्होंने कहा कि मुझे एक हफ्ते का समय दीजिए, मैं केंद्र की तरफ से आश्वासन दे रहा हूं कि संविधान के दायरे में कोई हल निकालने की कोशिश की जाएगी। कोर्ट ने इस पर कोई टिप्पणी नहीं की है, लेकिन लंच के बाद भी ये सुनवाई जारी रहेगी ऐसा बोलकर अभी फिलहाल कोर्ट ने कार्रवाई अपनी स्थगित की है। लंच के बाद यानी दोपहर दो बजे फिर से ये सुनवाई होगी।
बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। मामला सियासी तौर पर गरमाएगा क्योंकि दिल्ली को लेकर बीजेपी और आम आदमी पार्टी में जिस तरीके की आर पार चलती थी, तो यहां तो कह दिया जाता था साहब फुल स्टेटहुड का स्थिति है नहीं दिल्ली में, तो फिर केंद्र जो है उसके पास अधिकार है। लेकिन पंजाब, वहां तो पूर्ण राज्य का मामला है और वहां पर भी अगर चुनी हुई सरकार के फैसलों पर राज्यपाल की तरफ से अड़ंगा लगाया जाएगा, फिर तो आम आदमी पार्टी सीधे बीजेपी पर वार करेगी ना।
देखिए, देश में दो तरह के राज्यपाल हैं, दो तरह की कैटेगरीज हैं। एक गैर भाजपा शासित प्रदेशों के राज्यपाल हैं और एक भाजपा शासित प्रदेशों के राज्यपाल हैं।
जी।
वहां पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री में बड़ा अच्छा सामंजस्य है, वहां कोई शिकायत नहीं आती।
हम्म
जो मुख्यमंत्री कहता है राज्यपाल उसके हिसाब से चलते हैं। ये सारी शिकायत गैर भाजपा शासित राज्यों से है।
हम्म
इसका सीधा मतलब है कि गैर भाजपा शासित राज्यों में जहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव नहीं जीत पाती, वहां पर राज्यपाल के जरिए एक वो समांतर सत्ता का केंद्र बनाती है। हम देख चुके हैं। देखिए, पश्चिम बंगाल में जो आज मौजूदा उपराष्ट्रपति हैं, जो पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे, तब आप उस उस वक्त के सारे प्रकरणों को देख लीजिए, तो सारी परिस्थितियां इस तरह की हैं।
आप जो बात कह रहे हैं तो मतलब वो सियासी आरोप लगेंगे। हालांकि केंद्र सरकार की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में साफ तौर पर उन्होंने आश्वासन दिया एक हफ्ते में हल निकाल लिया जाएगा इस मामले
सौ फीसदी ये समस्या पहले ही नहीं होनी
मसला
जी
चाहिए थी।
जो है राज्यपाल के पावर्स को लेकर है।
जी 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 जी
गवर्नर्स के पावर क्या होते हैं सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर, और ये हमेशा से डिबेट होती रही कि सेंटर वर्सेस स्टेट का झगड़ा ये कि राज्यपालों की क्या भूमिका होनी चाहिए।
ठीक है,
और मैं हमेशा मानता हूं कि डेमोक्रेसी में जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसकी पावर्स ज़्यादा है। संविधान में भी वही कहा गया है कि आप संघीय ढांचे के।
बिल्कुल संघीय ढांचे के अनुरूप सबको फैसला लेना चाहिए। मैं जल्दी से आगे बढ़ रही हूं। अगली खबर कांग्रेस से जुड़ी हुई, छत्तीसगढ़ में हिंदुत्व वाला दाव।
भूपेश बघेल की सरकार तो पहले से ही सॉफ्ट हिंदुत्व की राह पर दिखती रही, लेकिन जैसे ही बीजेपी ने महादेव ऐप में भ्रष्टाचार के मुद्दे को भगवान के अपमान से जोड़ा, कांग्रेस सीधे शिवजी को चुनावी मैदान में ले आई। छत्तीसगढ़ की रैली में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने क्या कहा, जरा सुनिए पहले।
एक ठेका लेके बैठे हैं, मेरी पार्टी ये हिंदुओं की पार्टी, ऐसा उनके दिमाग में जानबूझकर वो बात कहते हैं। क्या हम क्या हिंदू नहीं है? मेरा नाम है मल्लिकार्जुन। अरे खड़गे तो सरनेम है मेरा, मेरा असली नाम है मल्लिकार्जुन। मल्लिकार्जुन बोले तो शिव का नाम होता है, उसको आधा जोड़ दिए अर्जुन भी होता है और मल्लिकार्जुन भी होता है। तो ये किसको तुम धोखा दे रहे हो, झूठ क्यों बोल रहे हो?
महादेव पर रण तो शिव की शरण। रामकृपाल जी, मतलब हिंदुत्व के मुद्दे पर कांग्रेस फ्रंट फुट पर है।
बिल्कुल, मल्लिकार्जुन जी ने कह दिया कि मल्लिकार्जुन का मतलब ही शंकर से मिलता जुलता है, तो अच्छी बात है ये। और ये सारी पार्टियां पिछले काफ़ी समय से, जब मैंने सुना था कि मम, ममता बनर्जी चंडी पाठ करने लगी थी, सीताराम येचुरी जहां होता था, मार्क्स ने कहा था कि रिलीजन is opium, वो भी महाभारत के पात्रों का नाम लेने लगे। आवाज़ खड़गे जी कह रहे हैं कि हम हमारे नाम में खुद शंकर का एक ध्वनि आती है, तो अच्छी बात है, सब लोग उसी पर हैं। और अभी कुछ दिन पहले, शायद दो तीन पहले खुद
नहीं, सवाल ये होता है ना कि भाई सियासत की बिसात पर अगर हिंदुत्व का मुद्दा जो बीजेपी की यू एस पी थी, कांग्रेस ही उस पर आक्रामक हो जाए तो फिर बचता क्या है?
नहीं नहीं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कांग्रेस हो आक्रामक, ये तो बीजेपी नहीं, सवाल बीजेपी के नुकसान और फायदे का नहीं है।
हाँ, तो बीजेपी को नुकसान नहीं होगा मतलब उससे। हाँ,
कांग्रेस अपनी एक पोजीशनिंग ले रही है क्योंकि वो एक पर्टिकुलर तरह की पार्टी, बीजेपी पर्टिकुलर तरह की पॉलिटिक्स करने के लिए बीजेपी जानी जाती है जो हिंदुत्व सेंट्रिक है। ये कोई आज का बीजेपी नहीं है, जब से बनी है
सही।
जनसंघ जनसंघ
बीजेपी, जब से जनसंघ बना है तब से, कोई नई बात नहीं है। तो कांग्रेस उसको कैसे काउंटर करेगी? कांग्रेस भी उसी स्तर पर आकर उसको काउंटर करेगी। अब आपने एक ऐप के जरिए भगवान शंकर, भगवान बाबा भोलेनाथ को जोड़कर, भ्रष्टाचार को जोड़कर उससे आपने अटैक करने का प्रयास किया है कांग्रेस के ऊपर। तो कांग्रेस क्या करेगी? कांग्रेस भी बताएगी कि भाई आप इसमें अकेले तो हैं नहीं, अगर आप भगवान शंकर को याद कर सकते हैं तो हिंदुस्तान में किसी और को कोई ऐतराज नहीं है, वो भी भगवान शंकर को याद करेगा। सबके याद करने के तरीके अलग हो सकते हैं। तो मुझे कांग्रेस के काउंटर करने में कोई नई बात बिल्कुल भी नहीं नजर आती।
नई बात नजर नहीं आती है क्योंकि यहां पर कांग्रेस जो है वो बिल्कुल शायद नजर नहीं आती है हिंदुत्व के मुद्दे पर।
देखिए ये दो हज़ार देखिए, अरे आप क्या बात कर रही हैं, ये दो हज़ार चौदह वाली कांग्रेस नहीं है।
जी जी हाँ,
अगर आप भूपेश बघेल के पिछले पांच साल के इतिहास को देखें दो हज़ार अठारह से, तो रमन सिंह का पंद्रह साल का जो इतिहास है, जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, वो भी हिंदुत्व वाले मसले पर शर्मा जाएगी। आप विजय जी कह रहे थे कि वो सॉफ्ट हिंदुत्व, या शायद आप कह रही हैं सॉफ्ट हिंदुत्व, सॉफ्ट हिंदुत्व नहीं है, बिल्कुल आक्रामक हिंदुत्व है।
आक्रामक,
उन्होंने जितनी उन्होंने उन्होंने कृष्ण कुंज बना रहे हैं, वो कौशल्या मंदिर बना
एग्रेसिव हो गए।
अरे कमलनाथ ने ग्यारह ग्यारह धर्मोत्थान के ग्यारह घोषणाएं की हैं।
रहे हैं, वो राम वन गमन बना रहे हैं, वो हिंदुत्व हिंदू राष्ट्र कैसे बनाया जाए, इनकी गोष्ठियों को स्पॉन्सर कर रही है उनकी सरकार।
हाँ,
बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी इस तरह से राजनीति करती है, ठीक उसी तरीके से उनको एक और फायदा है, छत्तीसगढ़ का जो डेमोग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें अल्पसंख्यक बहुत कम है।
हम्म
अगर आप आंकड़े में देखें तो चार फीसदी अल्पसंख्यक होते हैं, व्यवहारिक रूप से थोड़े ज्यादा हैं, तो उसमें सारा खेल जो है वो हिंदुओं और आदिवासियों का खेल है।
हम्म हम्म बिल्कुल। तो सर इसका मतलब यह है कि हिंदुत्व का मुद्दा जो माना जाता था कि बीजेपी के लिए खुली पिच, वैसा अब नहीं रह गया है। हिंदुत्व के मुद्दे पर कांग्रेस असर्ट कर रही है और पहले तो सिर्फ और सिर्फ जो राज्यों के अंदर कांग्रेस के नेता थे, जैसे भूपेश बघेल का नाम आ रहा है, कमलनाथ का नाम आ रहा है, यही वो पोजिशनिंग लेते हुए नजर आते थे। लेकिन अब तस्वीर बदली है। मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस अध्यक्ष, उनकी तरफ से अगर ये बात कही जा रही है तो गांधी परिवार के मुकाबले तो उसमें ज्यादा वजन आ जाता है ना।
क्यों किया जा रहा है ये सोचा आपने?
हाँ, हम्म
वो इसलिए कि पिछले दस साल में नरेंद्र मोदी की सरकार ने, नरेंद्र मोदी की पार्टी ने हिंदुस्तान का पॉलिटिकल पैराडाइम बदल दिया। उससे पहले आप मुस्लिम या माइनॉरिटी के सेंटिमेंट्स के साथ, अपीजमेंट के साथ पंद्रह परसेंट वोट वो और पंद्रह परसेंट वोट के साथ तीस बत्तीस परसेंट पर सरकार बनाते थे।
हम्म
नरेंद्र मोदी ने मुस्लिम अपीजमेंट को इतना बड़ा विलेन बना दिया कि अब सारा का सारा पॉलिटिकल पैराडाइम बदल गया।
हम्म
अब आपको मुस्लिम अपीजमेंट के नाम से ही डर लगता है। तो हर एक को वहां पर आकर हिंदू के बड़ा होना है और एग्रेसिव वहां पर करना।
ठीक है,
और उसका एक उदाहरण बताता हूं कि दो हज़ार उन्नीस में जितनी मुस्लिम डोमिनेंस सीट थी उनमें से अस्सी परसेंट सीट भारतीय जनता पार्टी ने जीती है, क्योंकि उनको समझ में आ गया कि यदि आप मुस्लिम के नाम पर पोलराइजेशन करेंगे तो वो काउंटर में हिंदू पोलराइज करेंगे।
हाँ नहीं, आप बड़ी बात कह रहे हैं क्योंकि पंद्रह अगस्त लाल किले की प्राचीर, वहां से भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से जो तीन सबसे बड़ी खामियां बताई गई थी और विपक्ष को जिसको लेकर घेरा गया था, वो तीन कौन कौन सी थी? भ्रष्टाचार था, परिवारवाद था और तीसरा यही तुष्टिकरण जिसका अभी जिक्र विजय जी कर रहे हैं। तेलंगाना के चुनावी मैदान में ए I am I am प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी पूरा जोर लगा रहे हैं। आज ओवैसी के भाई अकबरुद्दीन साथ में प्रचार करते दिखे। अकबरुद्दीन ने ABP NEWS से एक्सक्लूसिव बातचीत की है और अकबरुद्दीन ने कहा कांग्रेस सिर्फ वोट बैंक के लिए ही अल्पसंख्यकों का इस्तेमाल करती है। अकबरुद्दीन ने कांग्रेस पर दंगे कराने का भी आरोप लगाया है। सुनिए एक्सक्लूसिव बातचीत।
पांच बार के पांच बार के एम एल ए, छठी बार आप एम एल ए के लिए कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। क्या बात है इस इलाके में, खासतौर पे आपकी कंस्टिट्यूएंसी में, कि बार बार आपको वोटर पसंद करते हैं, चुनते हैं और आपके ओपोनेंट क्रिटिसाइज तो करते हैं लेकिन एक इफेक्टिव फाइट नहीं दे पाते?
काम है, खिदमात है और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की कारकर्दगी व कामयाबी है। इसकी वजह से मुसलसल अवाम का भरोसा, एतमाद और उनकी दुआएं हमारे साथ रही हैं और हर इलेक्शन ये बता रहा है कि मेजॉरिटी, अक्सरियत बढ़ती रही है। इंशाअल्लाह इस मर्तबा भी बढ़ेगी। और
क्या लगता है क्या होगा तेलंगाना में? काफ़ी गर्मा गर्मी है, कांग्रेस दम भर रही है, बी जे पी दम भर रही है, आप तो हैं ही मैदान में।
देखिए, पॉलिटिक्स फादर ने जो की थी वही पॉलिटिक्स को हम भी कर रहे हैं कि my father उस वक्त एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को बनाए थे, प्रोफेशनल कॉलेजेस, हॉस्पिटल्स, और आज हम बुनियादी तालीम पर तवज्जो दे रहे हैं। तो और इलेक्शन में तो हर कोई दावे करता है कि हम जीत रहे हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि जहाँ जहाँ एम I am लड़ रही है वहाँ से एम I am कामयाब होगी। और हमारे पार्टी प्रेसिडेंट और हमारे पार्टी ने यही कहा है कि एम I am को वोट दे जहाँ पे एम I am है और बाकी जगह बी आर एस को। तो मुझे उम्मीद है कि एम I am भी जीतेगी जहाँ जहाँ लड़ रही है और बी आर एस भी अक्सरियत हासिल करेगी।
अगर हम बात करें कांग्रेस की सर, कांग्रेस लगातार एम I am पे, एम I am के मुखिया हैं, सदर हैं असदुद्दीन ओवैसी, उनके ऊपर टारगेट करते हैं, आपके ऊपर भी टारगेट करते हैं। कांग्रेस के जो प्रेसिडेंट हैं रेवंत रेड्डी, वो खास तौर पे आप लोगों के ऊपर ये आरोप लगाते हैं कि आप लोग एक मैच फिक्सिंग कर रखी है बी जे पी के साथ और उसकी वजह से आप लोग जो है दूसरे राज्यों में जहां कांग्रेस को हराने का काम करते हैं, यहाँ पर इफेक्टिवली आप बी जे पी से फाइट नहीं करते।
देखिए, हम हर वक्त करते रहे हैं। जिस वक्त मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का अहिया हुआ था तो उस वक्त भी लोगों ने यही कहा था कि हैदराबाद में एम I am की ज़रूरत नहीं है, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के लिए आप स्ट्रगल ना करें। बल्कि यही रेवंत रेड्डी के जो और राहुल गांधी के नाना थे जवाहरलाल नेहरू ने, उन्होंने भी कई मर्तबा अपने लोगों को भेजा और मेरे ग्रैंडफादर अब्दुल वाहिद ओवैसी से कहा कि ये कागज़ है, इस पर दस्तखत कर दीजिए और कह दिए कि नॉन पॉलिटिकल पार्टी रहेगी एम I am, तो हम आपको रिलीज़ कर देंगे। तो वह साढ़े ग्यारह महीने जेल में थे और हमने जिदोजहद की उसके बाद, और उसका नतीजा आज ये है कि प्रोफेशनल कॉलेजेस है, हॉस्पिटल्स है, हमारे स्कूल्स है, एम पी है, एम एल एज़ है। तो अगर आज हम पॉलिटिकल स्ट्रगल नहीं करेंगे और अगर आज हम इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे तो फिर पार्टी सुकड़ के रह जाएगी।
माइनॉरिटी की पॉलिटिक्स की बात होती है सर, देश भर में हम देखते हैं कि असदुद्दीन ओवैसी अलग अलग, कल इनफैक्ट वो राजस्थान में भी थे, बार बार माइनॉरिटी की यूनिटी और माइनॉरिटी के हितों पे बात करने वाली पॉलिटिकल पार्टीज नहीं रही हैं। उनके स्पीचेज में ये होता है कि आपको एक वोट बैंक की तरह माइनॉरिटी को यूज़ किया जाता है। इससे कितने आप आप इत्तेफाक रखते हैं, कितना आपको लगता है कि वाकई में माइनॉरिटी की एक को एक वोट बैंक की पॉलिटिक्स की तरह तेलंगाना में या देश के अन्य हिस्सों में भी यूज़ किया गया है?
आज़ादी के बाद से लेकर आज तक सबसे ज़्यादा इख्तिदार पर अगर कोई जमात रही है तो वो कांग्रेस रही, या नेहरू के नाम पर या इंदिरा के नाम पर।
या फिर बाद में नरसिम्हा राव हो या मनमोहन सिंह हो, लेकिन इनकी आदत रही है कि अगर आज मुसलमानों की जो हालात है इस पर इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। और हर वक्त जब भी कांग्रेस कमज़ोर होती है तो इसकी तारीख़ रही है कि वो फिसादात करवाई। फिसादात के बाद, तबाही के बाद मुसलमान जब गुस्से में आते हैं तो कमीशंस बनाए, और उसके बाद में भी मुसलमान जब नाराज़ रहा तो उन्होंने फिर रमज़ान में इफ्तार की दावत कर दी या अजमेर शरीफ के लिए चादर भेज दी। इन्होंने तो मुसलमानों का इस्तेमाल किया एक वोट बैंक की तरह, और सारे रिपोर्ट सामने है कि मुसलमान सबसे पिछड़ा हुआ है, सबसे पीछे है, सबसे कमज़ोर है। और आज अगर हम देखते हैं कि तेलंगाना में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की वजह से लिटरेसी रेट यहाँ पे स्टेट की क्या है और मुस्लिम्स की क्या है, तो Muslims literacy rate is higher than the state literacy rate. So this is this is the achievement of M I M. And
दो आखिरी सवाल सर, बी जे पी कहती रही है जब जब हम कैंपेन देखते हैं, अभी नहीं पहले से भी, कि आपके हाथ में कार की स्टीयरिंग रही है, आप एक्चुअली जो है ना पर्दे के पीछे से के सी आर की कार को ड्राइव करते, सरकार आप चलाते हैं। इस जो एलिगेशन है इसको कैसे आप देखते हैं?
नहीं, ये एलिगेशन ही है, आप खुद कह रहे हैं एलिगेशन है, तो जिसको जो चाहे वो बोल सकते हैं। जिसकी गाड़ी वही चलाएंगे, जो ड्राइवर है वही चलाएगा गाड़ी। हम हमारी पार्टी चला रहे हैं, वो उनकी पार्टी चला रहे हैं। अब आवाम के हाथों में से हाथ निकल गया है, उस हाथ की फ़िक्र करनी चाहिए उनको।
मेरा आखिरी सवाल सर, आपके साथ कैंपेन में नूरुद्दीन ओवैसी आपके बेटे हैं, डॉक्टर नूरुद्दीन ओवैसी डॉक्टरी करके आए हैं और अभी गलियों में हैदराबाद की राजनीति को समझने की कोशिश कर रहे हैं। क्या लगता है आने वाले दिनों में हम उनको भी देखेंगे आपके साथ पॉलिटिक्स करते हुए हैदराबाद की?
ये तो वक्त ही बताएगा, वक्त ही फैसला करेगा। काबिल बनेंगे, आवाम चाहेगी, और उसके बाद में वक्त ही जवाब दे सकेगा। मैं अभी तो नहीं दूंगा अभी कुछ।
शुक्रिया सर, शुक्रिया।
अकबरुद्दीन ओवैसी को आप सुन रहे थे। बस कहीं आपको ऐसा ना लगे कि अकबरुद्दीन ओवैसी तेलंगाना, यहां सिर्फ कांग्रेस ही उनके सामने चुनाव मैदान में, बी जे पी चुनाव नहीं लड़ी, ऐसा नहीं है। चुनाव मैदान में बी जे पी भी है, लेकिन अकबरुद्दीन ओवैसी के निशाने पर सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस को आपने देखा।